चलिए सर हम बात करते हैं एडजस्टमेंट की। कितने एडजस्टमेंट हो गए सर? हो गए, हमने 22 एडजस्टमेंट अभी तक कर लिए हैं। आते हैं 23वें एडजस्टमेंट पे। सर 23वें यानी 23 एडजस्टमेंट क्या कहता है? 23 एडजस्टमेंट किस पे है? Overvalued of stock. अगर आपको overvalued समझ में आ जाए ना तो अंडर वैल्यूड खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। Overvalued ऑफ स्टॉक। अब overvalued का मतलब क्या होता है? आपने ज्यादा, ज्यादा दिखा दिया है। अब इसको रेक्टिफाई कैसे किया जाएगा, एक एग्जांपल देखना। सपोज करो कि मैं आपके सामने ना एक ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूं, एक ट्रेडिंग अकाउंट मैं बना के दिखाता हूं, आप सीधा कनेक्ट करिएगा, आपको समझ में आ जाएगा सर हमें करना क्या चाहिए। यहां लिखा मैंने ओपनिंग स्टॉक 50,000, यहां लिखा मैंने क्लोजिंग स्टॉक 40,000, यहां लिखा मैंने सेल्स 1 लाख, यहां लिखा मैंने परचेज 20,000। तो बताओ जीपी क्या आएगा? जीपी बताओ एक चालीस और यही आ जाएगा। एक चालीस में से 70 जाएंगे तो 70,000 जीपी है। मान लेते पी एंड एल में कुछ नहीं है तो यही एनपी बनेगा। अब अगर मैं बैलेंस शीट बनाऊंगा, बैलेंस शीट में कैपिटल आएगा और कैपिटल मान लेते हैं पहले से 2 लाख का है। इस कैपिटल के अंदर जीपी एनपी कुछ भी जोड़ दिया हमने, कितना जोड़ेंगे, यानी ये कितने का हो गया। अगले साल की कहानी देखो, अगले साल क्या हुआ सर? अगले साल ओपनिंग स्टॉक होगा सर। अगले साल जो होगा ना, ये मान लेते हैं 2020 की कहानी है और हम आ गए हैं अब 2021 में। अब ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक क्या आएगा, जो पिछले साल का क्या होगा वही अगले साल क्या बनने वाला है, ओपनिंग, दैट इज आपका 40,000। और कैपिटल क्या आएगा, कैपिटल कितना आएगा, 2,70,000 प्रॉफिट ऐड हो गया तो 270। मैंने एक एडजस्टमेंट, जैसे ही आपने ये लिखा ना, मैंने आपको एक जानकारी दी कि भैया लास्ट ईयर का ना क्लोजिंग स्टॉक पाँच हजार से overvalued है, यानी लास्ट ईयर का जो क्लोजिंग स्टॉक आपको यहाँ दिख रहा है ना वो गलत है और वो पाँच हजार ज्यादा दिखाया हुआ है। तो हम पीछे तो जा नहीं सकते सर, बैक डेट पे तो जा नहीं सकते। अब एक पल को सोचो आप जा रहे हो, तो अगर आप बैक डेट पे जाते ना तो पता है क्या करने वाले थे बैक डेट पे जाके आप? सर बड़ी सीधी सी बात है, यहाँ पे आप कितना करने वाले थे, इसको सही वैल्यू लिखते। आप एरर देखो क्या है वहाँ पे, क्या बोला एरर में, पाँच हजार ज्यादा है। तो भैया पिछले साल अगर मैं ठीक करने का मुझे अपॉर्चुनिटी मिले बैक डेट पे तो मैं क्या करता यहाँ पे पैंतीस लिखता। अब जिसकी वजह से मेरा जीपी कितना आता और जिसकी वजह से मेरा कैपिटल कितना होता, ठीक है ना, यही होता ना यहाँ। अब ये चीजें आपको करंट ईयर में पता चला तो हम अब बैक डेट पे जाते तो ये सही करते। अब करंट ईयर में सही करना हो तो जो हमारे बैक डेट पे सही करते तो पता है किसमें इंपैक्ट करते हैं हम, क्लोजिंग में, और फिर किसमें करते हैं, दो ही जगह तो इंपैक्ट मारा आपने, एक कहाँ मारा और एक कहाँ करा, तो वो करंट ईयर में भी कर सकते हैं हम, जरूरी थोड़ी है पिछले डेट पे जाए। तो हमें क्या करना चाहिए, क्लोजिंग को ना छेड़ करके, क्योंकि यही तो वापस आया है, यही वाला तो यहाँ पे आया उठ के, तो हम यहाँ से क्या कर दे, माइनस माइनस कर देना, कितना माइनस कर दे, बात बन जाएगी सेम। और यहाँ कैपिटल क्या कर दे, पाँच हजार से बात सेम बन गई। तो in case of closing stock over valued हुआ तो हमें दो एंट्री करनी पड़ेगी करंट ट्रांजैक्शन में। क्या करनी पड़ेगी, ओपनिंग स्टॉक को कम करिए और दूसरा कैपिटल को माइनस करिए। ये बात समझ में आई नहीं आई, क्लियर हो गया। लेकिन अगर मैं इसका अपोजिट बोलता कि सर पिछली बार का, वैसे आएगा नहीं, मैं अगर बोलूं कि पिछली बार का एक गलती मैं बताता हूं, आप बताना क्या करोगे। मैं बोलूं कि लास्ट ईयर का ओपनिंग स्टॉक ज्यादा है दो हज़ार से। अब इमेजिन करो लास्ट ईयर का अगर ओपनिंग स्टॉक ज्यादा रहा होगा तो हम ठीक करेंगे पहले ओपनिंग स्टॉक को, ओपनिंग स्टॉक को ठीक करेंगे, जो फर्क किस पे पड़ेगा ओपनिंग स्टॉक को ठीक करते ही। और जब ओपनिंग स्टॉक सही होगा, मतलब मैंने कहा सर पिछले साल का ओपनिंग स्टॉक ज्यादा है, कितने से ज्यादा है, तो ऑटोमेटिकली ये भी ज्यादा होगा, ये भी समझना होगा आपको, क्योंकि ओपनिंग स्टॉक ज्यादा बढ़ाया। मेरे पास मान लेते हैं कि दस रुपए का सामान है, पाँच रुपए का खरीद के लाया, कितने का सामान हो गया मेरे पास, सामान हो गया पंद्रह, उसमें से तेरह का बेच दिया, दो का बचा है। मैं बोलूं यार मैंने जो पाँच रुपए का सामान पड़ा हुआ है दस का खरीदा, ये गलती लिख दिया, ये चार का होना चाहिए था, तो एक्चुअल मेरे पास सामान कितना होना चाहिए चौदह, और तेरह का बेच दिया तो क्लोजिंग कितना होना चाहिए, जबकि मैं कितना बोल रहा हूं। तो कहीं ना कहीं अगर ओपनिंग स्टॉक के अंदर इंपैक्ट डालोगे तो क्लोजिंग पे पड़ेगा, पड़ेगा ही नहीं पड़ेगा।
वॉइस क्लियर नहीं है, एक मिनट आप चेक करिए वॉइस क्लियर है। मैं एक बार दोबारा बता देता हूं, दोबारा से एक बार ले लेते हैं, पहले यहां तक समझ में आए, एक बार फिर से देख लीजिए। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर डाउट है, अभी तक समझ में नहीं आ रहा कि क्या चल रहा है यहाँ पे। हालांकि मैं देखो ओपनिंग पे बात नहीं करूंगा, एग्जाम में आपके सिर्फ और सिर्फ क्लोजिंग वाला पार्ट है। मैं एक पूरा सिनेरियो दोबारा बताता हूं ताकि मैं जब एडजस्टमेंट लिखूं ना तो बस आपको लगे यही तो होना था। आपके सामने मैं बात करने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा, 2022 की लेटेस्ट ईयर की बात करते हैं। ये हमारा पी एंड एल, जिसे ट्रेडिंग अकाउंट बोल दो, साथ के साथ ये हमारा बैलेंस शीट। ध्यान दीजिएगा, मैंने लिखा यहाँ पे सेल्स, जिन बच्चों को समझ में नहीं आया वो देख लीजिएगा। मैंने लिखा यहाँ क्लोजिंग स्टॉक और यहाँ लिखा मैंने ओपनिंग स्टॉक, यहाँ लिखा परचेज। तो हमारा यहाँ पे जो जीपी या एनपी कह लो, क्योंकि कुछ है नहीं नेट प्रॉफिट लाइक, तो ये 140, 140 माइनस पचास हजार कर दोगे तो जीपी आ गया 90, और यहाँ मैं मान लेता हूँ मेरा कैपिटल है 2 लाख। तो आप क्या करोगे सर, इस जीपी को उठा के कहाँ ले जाओगे, ऐड कर दोगे। अब बच्चे प्लीज ये ना कहें कि सर जीपी थोड़ी एनपी ऐड होता है, मान लेते हैं कुछ है ही नहीं हमारे पास तो यही ऐड हो गया। ये आपका पिछली बार की टोटल कहानी है, आपके सामने गिवन है जो ये, ये पिछले साल की टोटल कहानी मैंने आपको बता दिया है। ये समझ में आ रहा है। अब इस कहानी के अंदर एक गड़बड़ी है, क्या गड़बड़ी है जो कि आपको इस साल तो नहीं पता लगा, इस साल पता लगता तो ठीक ही कर लेते, आपको नेक्स्ट ईयर पता चला। और नेक्स्ट ईयर क्या पता लगा सर आपको, नेक्स्ट ईयर पता लगा closing stock found of found overvalued.
by two thousand on इकतीस तीन दो हज़ार बाईस। डेट पे ध्यान दीजिएगा, ये 2000, तो सर ये भी तो तेईस ही होगा। आप बताओ हम तेईस का काम कर रहे हैं, यानी सर ये तेईस चौबीस है और ये क्या है बाईस। तो अब मैं पिछले साल की बात करूं, आपके पास दो साल है, एक बाईस तेईस का साल है और एक तेईस चौबीस का, तो पिछला साल होगा बाईस तेईस। एडजस्टमेंट में मैंने क्या लिखा कि क्लोजिंग स्टॉक को पाया गया कि वो दो हजार रुपये से ज्यादा है, और किस डेट पे पाया गया इकतीस तीन दो हजार, यानी इस डेट पे जो क्लोजिंग है उसके अंदर पाया गया। आपको ये नहीं बताया कि आपको क्या है, तो आपको समझ में आ गया कि अगर मैं क्लोजिंग नहीं बोलता ना तो आप डेट से समझ जाओगे कि इस बार के क्लोजिंग का। यानी बड़ी सीधी सी बात है, अगर मैं, मेरे पास ऑप्शन होता कि बैक डेट पे जाके मैं चीज़ों को सुधार लूँ तो बड़े आसानी से मैं सुधार सकता था। जैसे अगर मुझे ये ऑप्शन दिया जाए कि बैक डेट पे जाके सुधार ले भाई, तो मैं ये क्लोजिंग स्टॉक जो ज़्यादा लिखा था ना यहाँ पे मैं घटा देता, और कितना घटाता पता है, और इससे मेरा जो क्लोजिंग स्टॉक रिजल्ट में निकल के आता ना वो आता थर्टी एट। जैसे ही ये थर्टी एट आता तो मेरा टोटल भी वन थर्टी एट हो जाता, और जैसे ही टोटल वन थर्टी एट आता तो ऑटोमेटिकली हमारा प्रॉफिट भी रिड्यूस हो जाता और ये आ जाता हमारा एटी, एटी एट होता ना। और जैसे ही ये एटी एट होता तो यहाँ पे भी जो होता ना हमारा कैपिटल वो हो जाता पता है कितना, टू एटी एट। यानी सर एक गलती की वजह से दो जगह मेजरली इंपैक्ट आया है, एक क्लोजिंग स्टॉक पे आया है और एक कैपिटल पे आया है। अब मुझे करंट ईयर के अंदर देखा जाए तो मैं इसको फिर से हटा देता हूं यहाँ पे। अगर ये सिनेरियो पे हम आए तो करंट ईयर में देखा जाए, अगर आपको कुछ ये जानकारी ना पता हो तो आप इस साल के डेटा को अगले साल यूज करते हो। इस साल के डेटा में एक तो क्लोजिंग स्टॉक है, इस साल यूज करोगे, जिसको क्या बनाओगे सर, ओपनिंग स्टॉक। और ओपनिंग स्टॉक कितना बना दोगे आप, चालीस हजार। और इस साल के डेटा में आप कैपिटल यूज करोगे, और कैपिटल क्या लिख दोगे, अगर आपको एरर ना पता हो तो आप कैपिटल लिखोगे सीधा टू नाइनटी का। अब आपको एरर पता चल गया, अब इस साल हमें एरर को सुधारना है ना कि पिछले साल। एग्जामिनर बोलेगा कि अब आप इस साल रेक्टिफाई एंट्री करो, तो जब आप इस साल रेक्टिफाई करोगे तो अगर पिछले साल को ध्यानपूर्वक देखो, ध्यान से देखो, तो दो ही जगह फर्क आ रहा है, मेनली एक क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर फर्क आ रहा है और एक कहाँ आ रहा है, कैपिटल में। तो सर इस साल भी हम उसी जहां जहां फर्क आया उसको चेंज कर देंगे। तो इस साल भी देखा जाए तो एक क्लोज कैपिटल पे तो फर्क आएगा, लेकिन इस साल क्लोजिंग स्टॉक पे फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पिछले साल के क्लोजिंग स्टॉक पे फर्क आया तो इस साल कहां पे फर्क पड़ रहा होगा, ओपनिंग पे। तो इसका मतलब सर ठीक overvalued है, तो हम इसको क्या करें, यहां से माइनस कर दे। कितने से माइनस कर दे सर? 2000। एक तो ये एडजस्टमेंट लग गया, और कैपिटल को भी माइनस कर देते हैं किस नाम से? ओवर वैल्यूड। कितने से माइनस कर दे सर? 2000। तो अब जाके रेक्टिफाई हो गया, बाकी फाइनली हमारा जैसे काम चलता है चलता रहेगा। पहले यहाँ तक देखिए, अगर मैं यही थोड़ा सा सिचुएशन, पहले यहाँ तक देखिए जितने बच्चे लाइव है किसी को कोई डाउट, अगर यही सिचुएशन मैं चेंज कर दूँ सर, क्या चेंज कर दूँ इसी सिचुएशन की मैं बात करूँ कि मैं ओवर वैल्यूड के जगह पे यहाँ पे लिख दूँ अंडर वैल्यूड, तो आप क्या बता सकते हैं इसका क्या रिजल्ट होगा? इस ओवर वैल्यूड को मैं कर दूँ under valued, under valued by 1000 कर देता हूँ सपोज करो। तो जब पिछली बार का क्लोजिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड है तो आपका जीपी कम आ रहा होगा, और जीपी कम का मतलब कैपिटल भी कम, फिर यही कैपिटल यहाँ उठ के आया होगा, तो अब यहाँ पे क्या करोगे प्लस और यहाँ भी प्लस, तो दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अगर ओवर वैल्यूड हो तब भी क्या करेंगे और अंडर वैल्यूड हो तब भी क्या करेंगे। ये ग्यारहवीं क्लास में ये कॉन्सेप्ट नहीं था आपके, जो कि आपके फर्स्ट ईयर के अंदर है ये कॉन्सेप्ट, तो आपको पता चल गया। अब यहाँ पे समस्या आता है कि सर ओपनिंग स्टॉक का रहने देते हैं, ओपनिंग स्टॉक वैसे पूछा भी नहीं जाएगा। <coughs> जब हमारे पास एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा तो मैं कुछ एडवांस एडजस्टमेंट है वो अलग से बता दूँगा। अभी जितना जितना सिलेबस का पार्ट चल रहा है उसे मैं चलने देता हूँ। तो यानी सर यहाँ पे अगर मैं ट्रीटमेंट की बात करूँ कि अगर स्टॉक के ऊपर ट्रीटमेंट की बात करें तो सर स्टॉक के ऊपर एडजस्टमेंट नंबर कौन सा बन रहा है, ये तेईस या बाईस? तेईस, एडजस्टमेंट नंबर तेईस बन सकता है कि सर, हाँ ये चौबीस है, नहीं ओवर वैल्यूड नहीं, इसी में कवर कर लेंगे। अगर हम इसकी बात करते हैं, देखिए या तो आपका स्टॉक जो होगा, और सर स्टॉक कौन सा सर, क्लोजिंग, या तो स्टॉक आपको बोलेगा अंडर वैल्यूड, या स्टॉक आपको क्या बोल सकता है सर, overvalued. या तो अंडर वैल्यूड बोल सकता है या ओवर वैल्यूड बोल सकता है। अगर मैं अंडर वैल्यूड की बात करूँ तो अभी अभी आपके सामने एग्जाम्पल था, आपने बताया कि दो जगह एंट्री कर देना सर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मैंने कहा सर दो जगह कहाँ कहाँ करोगे जो ठीक हो जाए, तो आपने बोला सर एक एक काम करना ना, एक ओपनिंग स्टॉक में एंट्री करना, यही है ना, या क्लोजिंग में करें? ओपनिंग में, क्योंकि पिछले साल का क्लोजिंग है सर वो। और एक एंट्री कर देना सर कहाँ पे जाके आप, कैपिटल में, यानी सर आप दो जगह एंट्री कर देना, एक ओपनिंग स्टॉक में और एक कर देना सर कहाँ पे ले जाके कैपिटल में। तो अगर मैं बात करूँ सर ओपनिंग स्टॉक की, तो ओपनिंग स्टॉक में आपने क्या करना है सर और कैपिटल में क्या करना है। आपने बोला सर अंडर वैल्यूड है तो ओपनिंग स्टॉक में भी क्या कर दीजिए आप, प्लस कर दीजिए, और कैपिटल में भी क्या करिए सर, प्लस, प्लस यानी ऐड भी मैं लिख देता हूं, आप जब नोटिंग करोगे तो आपको थोड़ा ठीक रहेगा। बताइए कोई दिक्कत?
लेकिन यही कहानी मैंने बोला सर अगर ओवर वैल्यूड हुआ तो क्या होगा, बोला आपने ये भी सॉल्व कर सकते हैं। तो सर overvalued हुआ तो यहाँ पे भी दो जगह दिखाया जा सकता है, कहां कहां दिखाया जाएगा सर, एक ओपनिंग स्टॉक में, दूसरा सर कैपिटल में। लेकिन यहां कहानी अलग है, यहां पे हो जाएगा माइनस, यहां पे कर दोगे सर आप, आपकी किताब में एक सवाल है ऐसा, माइनस कर दोगे यानी लेस, और यहां भी कर दोगे। आपकी किताब में एक क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन मिलेगा आपको, हेडिंग देखिएगा, आपके लिखा होगा overvalued of stock, adjustment purchase sales. कहीं मिले तो आप भी मुझे बताना, क्योंकि ये रहा 21 नंबर, प्रोग्राम में 21 नंबर पे है, 11.78। अभी मैं क्वेश्चन सामने दिखा नहीं रहा, अगली क्लास में सारे क्वेश्चन मैं दिखा दूंगा जब मैं करूंगा तो। हाँ कैपिटल कितना है, क्या पहले दे रखा है डेटर एंड क्रेडिटर 30,600, शायद ये ऑनर्स में हो या ना हो उसकी चिंता मत करो, मैं बता देता हूं इसमें क्या लिखा है, आसपास देख लो जिनका है, बाकी मैं दिखा दूंगा क्या लिखा हुआ है। कहता है it was discovered first April 2020, stock on 31 March 2020। 1 अप्रैल को डिस्कवर किया कि 31 मार्च 20 में, तो सर 1 अप्रैल 2020 तो ये साल है और 31 मार्च 2020 यही साल होगा या पिछला साल होगा? मैं बात कर रहा हूं 1 अप्रैल 2020 को मैंने पाया कि 31 मार्च 2020 वाला, तो वो पिछला साल होगा यही साल होगा, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर मार्च के बाद तो चेंज ही हो जाता है। कि ओवरकास्ट, ओवरकास्ट या overvalued by 1000 however no entry pass in April 2020। क्या पाया गया कि यहां पे जो स्टॉक था वो ओवरकास्ट था। कितने से ओवरकास्ट था सर यहाँ पे? नहीं मेरे पास 10,000 आ रहा है, 1000 है, सॉरी 1000। बुक में कितना है देखो, आप में भी 1000 है। हाँ 1000 तो 5000 क्या था, कुछ भी नहीं है। ऑनर्स में है क्वेश्चन, कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 19 है भाई ऑनर्स में, पेज नंबर 11.76 पे, यही है ना सेम। तो अब आपको ये एडजस्टमेंट दे दिया, और देखो पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, पेपर में आएगा ऐसा, ये एडजस्टमेंट दे दिया तो अब, अब आपका दिमाग क्या कहता है कि हजार रुपए से हमारा क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा कर रखा है, तो ज्यादा वाला ये वाला कॉन्सेप्ट आ जाएगा, ये तो मैंने अंडर वाला बताया था। एक आप कैपिटल में क्या कर दोगे ऐड, और एक क्लोजिंग स्टॉक में, ओपनिंग स्टॉक में क्या करोगे, अच्छा हाँ कैपिटल में माइनस और ओपनिंग स्टॉक में भी। तो आप इसके आंसर को चेक कर सकते हो। देखो आपको परचेज में से माइनस कर रखा है बिकॉज ऑफ वो एडजस्टेड परचेज दे रखा है, और एक चेक करोगे तो कैपिटल में से भी आपका क्या हो गया, लेस हो जाएगा। तो ये बात समझ में आया आपको? एडजस्टेड परचेज में मैंने पहले आपको बताया था ना, एडजस्टेड परचेज में ऑलरेडी ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक एडलेस हो चुका होता है, तो इसलिए आपको क्लोजिंग स्टॉक ढूँढने से तो वहाँ पे ओपनिंग तो मिलेगा नहीं, तो इसलिए उसने किससे माइनस कर दिया, सीधा सीधा परचेज से। समझ में आ गई बात आपको? तो ये एडजस्टमेंट नंबर था तेईस। कोई दिक्कत इसमें? एक बार फटाफट नोट कर लीजिए इसको। फिर यहाँ पीछे तक सबने नोट कर लिया है, यहाँ तक सबका नोटिंग है। एक बार ये नोट करिए पहले।